आज के टाइम में इंडिया की तक्रीबन 70% पॉपिलेशन विटामिन D की कमी से जूज रही है और ऐसे में क्या होता है डॉक्टर्स हमें विटामिन D के सप्लिमेंट्स लेने को बोलते हैं पर क्या आप ये जानते हैं कि अगर आपके शरीर में इस चीज की कमी है तो आप पर विटामिन D की दवाईयां कोई असर नहीं करेंगी हेलो एवरिवान मैं हूनवमी और आप देख रहे हैं अनकट भारत की अलग-अलग हेल्थ लाप से मिले डेटा की मुताबिक आज के समय में हमारे देश में हर चार में से तीन लोगों को विटामिन D की कमी है और इसके हमारी डायेट और धूपना लेना और इसलिए इस कमी को पूरा करने के लिए हम लोग लेते हैं विटामिन D के सप्लीमेंट और क्या आप जानते हैं कि पिछले 5 सालों में विटामिन D के सप्लीमेंट लेने वालों का नंबर 3 गुना बढ़ गया है पर क्यों है जरूरी विटामिन D हमारी हड्डियों को मजबूत रखने के लिए जरूरी होता है और जिने भी विटामिन D की कमी होती है उनकी बोन्स वीक होने लगती है और कुछ केस में तो लोगों के हैर लॉस भी होता है लेकिन अब एक नई रिसर्च के थ्रू ये पता चला है कि जो लोग इ लिए विटामिन D के सप्लीमेंट्स ले रहे हैं उनको भी कुछ फाइदा नहीं मिल रहा पर हां ये सिर्फ उनहीं लोगों में हैं जिनकी बोडी में मेगनीशियम की कमी है हावर्ट के टी ए चान स्कूल ऑफ पब्लिक हेल्थ की लेटस रिसर्च से ये पता चला है कि अगर आपकी बोडी में मेगनीशियम की कमी है तो विटामिन D के सप्लीमेंट्स का कोई भी फाइदा आपको नहीं मिलेगा इन फाक्ट इसको लेने से आपके शरीर में कैल्शियम और फॉस्फरिस का लेवल बढ़ जाता है जिससे की किड्नी और हाथ से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती हैं आपको बता दूं मेगनीशियम लिवर और किड्नी के प्रॉपर फंक्शन के लिए बहुत ज़रूरी होता है तो ऐसे में डॉक्टर्स का यही कहना है कि अगर आपको विटामिन D के सप्लीमेंट्स लेने हैं तो उससे पहले यह जरूर चेक करवाएं कि आपकी ब उसी तरह मेगनीशियम भी बोन्स की हेल्थ और ग्रोथ के लिए बहुत इंपोर्टेंट है बॉडी में मेगनीशियम की कमी के कुछ सिंटम्स हैं भूख कम लगना हमेशा ठका ठका हुआ फील करना या नीज में पेन होना तो इसलिए इसका टेस्ट करवाना बहुत ज़रू करें आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कॉमेंस में जरूर बताएं और देखते रहें अनकट